Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में स्मैकडाउन इन अगस्त 18 पर अपना रिव्यू पेश करूंगी, जिसमें Superstar Edge का रहा है last match, because Superstar Edge का WWE से कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है फिनिश। तो क्या आप Superstar Edge अगेन WWE से अपना कॉन्ट्रैक्ट साइन करेगा या फिर रिटायर हो जाएगा या फिर AEW में लीव कर जाएगा? तो क्या होता है, let's see. तो चले देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। शो का स्टार्ट ग्रेसन वालर के शो ग्रेसन वालर इफेक्ट से होता है, जिसमें guest brand new United State champion Rey Mysterio and Escobar होते हैं। रे मिस्टीरियो का क्राउड बहुत अच्छी तरह से वेलकम करता है, बट ग्रेसन वालर तंजिया कहता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं रे मिस्टीरियो को कंग्रेचुलेट करूं या फिर एस्कोबार तुमसे दुख का इजहार करूं। एस्कोबार, तुम्हें नहीं लग रहा कि ये तुम्हारी चैंपियनशिप ले गया है? तुम्हें गुस्सा नहीं आ रहा कि ये पहले से भी यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन रह चुका है, हॉल ऑफ फेमर है, पर फिर भी अब ये तुम्हारी चैंपियनशिप ले गया है? जिस पर एस्कोबार कहता है कि मुझे गुस्सा आ रहा है, बट सिर्फ ऑस्टिन थ्योरी पर, जिसने मुझे इंजर्ड किया, और फिर मुझे खुशी हुई जब ऑस्टिन थ्योरी को मेरे मेंटोर, मेरे फ्रेंड रे मिस्टीरियो ने बीट कर दिया। जिस पर रे मिस्टीरियो कहते हैं कि हम एक फैमिली हैं और ये चैंपियनशिप ना मेरी है ना इसकी है, ये LWO की है। और तभी former champion Austin Theory entry करता है और कहता है कि मेरे साथ लास्ट वीक काफ़ी रोंग हुआ है, मुझे धोखा दिया गया, मेरा मैच एस्कोबार के साथ था, बट फिर एंड में रे मिस्टीरियो आ जाते हैं, इसलिए मैं अपनी इस हार को नहीं मानता और मुझे दोबारा अपना रीमैच अभी और इसी वक्त चाहिए। तो एडम पियर्स आओ और अभी इसी वक्त मेरा मैच बनाओ। बट एडम पियर्स आते हैं, लेकिन साथ में एल ए नाइट भी आ जाता है और एल ए नाइट कहता है कि मैं भी रिंग गियर में हूँ और तुम भी रिंग गियर में हो, तो क्यों ना हम दोनों के बिटवीन मैच हो जाए और जो जीतेगा वो रे मिस्टीरियो को for the United State championship के लिए फेस करेगा। जिस पर एडम पियर्स ये मैच बना देते हैं और देन दोनों का मैच बिगिन होता है और तभी The Miz एंट्री करता है और आकर कमेंट्री टेबल पर बैठकर ये मैच वॉच करता है। मैच वाज गुड। और जब एंड में एल ए नाइट का कंट्रोल होता है तो The Miz आकर एल ए नाइट को डिस्ट्रक्ट कर देता है और ऑस्टिन थ्योरी रोल अप के जरिए ये मैच विन कर लेता है। इसके बाद Superstar Edge का 25 इयर्स एनिवर्सरी का पैकेज दिखाया जाता है, जिसमें John Cena, Sheamus, The Miz, Sami Zayn, Kevin Owens, AJ Styles, Bayley, Kurt Angle, Charlotte Flair, Steve Austin, Cody Rhodes and Becky Lynch Superstar Edge को thank you Edge कहते हैं। इसके बाद Iyo Sky and Bayley versus Charlotte Flair and Bianca Belair का मैच बिगिन होता है, जिसमें चारों फीमेल सुपरस्टार्स गुड परफॉर्मेंस देती हैं और एंड में इवेंचुअली बियांका ब्लेयर अटैम्प्ट करती है बेली को के ओ डी एंड पिन करके ये मैच विन कर लेती है। इसके बाद back stage Bayley and Iyo Sky मिलकर बियांका ब्लेयर पर अटैक करती है और बियांका ब्लेयर की लेग को इंजर्ड कर देती हैं। इसके बाद next week Rey Mysterio versus Grayson Waller का मैच कंफर्म दिखाया जाता है। इसके बाद main event of the evening superstar Edge versus Sheamus का मैच बिगिन हो जाता है। क्राउड में Superstar Edge की wife Beth Phoenix and daughters Ruby and Lyric भी मौजूद होती हैं, जिनसे Superstar Edge मिलता है। Then match begin होता है। Match was absolutely good. Superstar Edge good performance देता है और मैच के एंड में शेमस ब्रो किक अटैम्प्ट कर देता है, but superstar Edge Brogue Kick पर किक आउट कर देता है। Then superstar Edge Sheamus को स्पीयर अटैम्प्ट करता है, बट शेमस भी सरप्राइजली स्पीयर पर किक आउट कर देता है और then superstar Edge again लगाता है spear. One two and three. Superstar Edge wins this match. After the match superstar Edge से शेमस हग करता है और Beth Phoenix को भी रोते हुए दिखाया जाता है और यहीं पे स्मैकडाउन का शो ऑफ एयर हो जाता है। तो let's see कि अब आगे Superstar Edge के साथ क्या होता है, क्या वो आगे कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई के साथ या फिर रिटायर हो जाता है या फिर ए ई डब्ल्यू में लीव कर जाता है। बट I guess कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई में ही रहेगा और मंडे नाइट रो में मूव ऑन हो जाएगा। आपको क्या लगता है मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे और comment सेक्शन में अपनी कीमती राय के साथ ज़रूर कीजिएगा। तो तब तक stay happy, stay healthy and keep watching my videos. Good bye.